तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप किस तरह से dakshin Bihar Gramin Bank के पैसे निकालने वाले फॉर्म यानी कि Withdrawal Form को फिल कर सकते हैं। दोस्तों क्या है कि आप जब भी बैंक में जाते हैं dakshin Bihar Gramin Bank में, तो आपको पैसे निकालने से पहले आपको इस फॉर्म को भरना होता है, इसके बाद ही आप अपने पैसे को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों किस तरह से आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, इस वीडियो में हम दोस्तों आपको बताएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करके इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं किस तरह से इस फॉर्म को फिल करना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है, फर्स्ट में यहाँ पर आपको ब्रांच लिख देने होते हैं। यहाँ पर कई ऐसे बैंक हैं जो यहाँ पर फॉर्म पर ही अपने ब्रांच के यहाँ पर मोहर मार देते हैं, जो कि आप देख सकते हैं। अगर आपका यहाँ पर मोहर नहीं मारा होता है यहाँ पर ब्रांच का, तो यहाँ पर आपको ब्रांच नेम लिख देने होते हैं। तो यहाँ से हमारा मोहर मारा हुआ है तो यहाँ से हम छोड़ देते हैं, यहाँ पर आपको ब्रांच नेम लिख देने होते हैं। यहाँ से इतना लिखने के बाद यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है डेट। यहाँ पर आप जिस डेट में पैसे को निकाल रहे हैं वो यहाँ से फिल कर देने होते हैं। तो यहाँ से चलिए हम डेट को फिल कर लेते हैं जिस डेट में हम पैसे को निकाल रहे हैं, और यहाँ से आपको डेट को सही सही से फिल कर देना होता है। यहाँ से आपको क्या है कि स्वयं को कितने रुपए देना चाहते हैं वो यहाँ से लिख देने होते हैं। तो यहाँ से क्या है कि हम दस हजार रुपए निकालना चाहते हैं तो यहाँ से हम लिख देंगे टेन थाउजेंड। दोस्तों टेन यहाँ पर टेन थाउजेंड रुपीज ओनली। दोस्तों यहाँ पर टेन थाउजेंड रुपीज, टेन थाउजेंड यहाँ पर रुपीज ओनली यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से आपको लिख देने होते हैं। यहाँ पर आपको दो लाइन मिलते हैं। यहाँ से दस हजार रुपये मात्र आप हिंदी में भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से हम टेन थाउजेंड रुपीज यहाँ पर लिख दिए हैं ओनली, और यहाँ से आपको रुपए कुछ इस तरह से यहाँ पर दस हजार आपको लिख देने होते हैं। इस तरह से आपको यहाँ पर लिख देने होते हैं। यहाँ से आपका इतना फिल जो दोस्तों यहाँ से आपका इतना फिल हो जाता है। यहाँ पर से आप जो भी भरते हैं यहाँ पर आपको सही से लिखने होता है। और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों क्या है कि यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर को फिल करना होता है। जब भी आप अकाउंट नंबर को फिल कीजिए तो आपको सही सही यहाँ पर अकाउंट नंबर को फिल करना होता है, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पर आप जब भी अकाउंट नंबर को फिल कीजिए तो आपको सही सही से फिल करना है। और इतना दोस्तों अकाउंट नंबर को फिल करने के बाद यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है खाता धारक के हस्ताक्षर, जिसका दोस्तों खाता है उसका यहाँ पर हस्ताक्षर करना होता है। कुछ इस तरह से आपको हस्ताक्षर हिंदी या इंग्लिश में कर सकते हैं। जो यहाँ पर अंगूठे लगाते हैं वो यहाँ पर अंगूठे लगा सकते हैं। यहाँ पर इतना लिखने के बाद यहाँ पर आपको नेम लिख देना आता है, जिसका यहाँ पर खाता है उसका यहाँ पर क्या है कि आपको नाम लिख देने होते हैं। तो यहाँ से हम उसका नाम लिखते हैं और इतना लिखने के बाद आपका क्या है कि दोस्तों यहाँ पर फॉर्म तैयार हो जाता है। इसमें और दोस्तों आपको कुछ यहाँ पर फिल नहीं करना होता है। यहाँ पर आपको पीछे में क्या है कि आपको रकम का ब्यौरा आप कितने यहाँ पर आपको भरने होते हैं कैश डिटेल, जो कि यहाँ पर आप यहाँ पर खाली भी छोड़ सकते हैं। और यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर दो सिग्नेचर कर देने होते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। यहाँ पर दो सिग्नेचर आपको कर देने होते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं आपके बैंक के लिए।
इतना करने के बाद आपका फॉर्म ये जो है वो तैयार हो जाता है कुछ इस तरह से, जो कि आप यहाँ पर क्या है कि आप अपने पासबुक में डालकर जो है वो पैसे को यहाँ पर आप निकाल सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ मिल जाता है, यह फॉर्म चेक नहीं है, कृपया पासबुक के साथ प्रस्तुत करें, यानी कि आपको पासबुक में डालकर इसको देना होता है। और यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे में देखने के लिए मिल जाता है कार्यालय के प्रयोग हेतु ये हो जाता है, ये जो है वो बैंक वालों के लिए हो जाता है। ये क्या है कि जो बैंक वाले होते हैं वो यहाँ पर यूज कर सकते हैं, आपको इसमें कुछ भी फिल नहीं करना है। दोस्तों इसमें आपको केवल इतना ही फिल करना होता है। यहाँ पर आपका फॉर्म कुछ इस तरह से यहाँ पर रेडी हो जाता है, जो कि आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ से हम आपको एक बार और बता देते हैं, यहाँ से आपको ब्रांच लिख देने होते हैं, यहाँ पर आपको डेट लिख देने होते हैं जिस भी आप डेट में निकाल रहे हैं, और यहाँ से आप जितने पैसे निकाल रहे हैं हिंदी या इंग्लिश में लिख सकते हैं। और यहाँ से आपको क्या है कि शब्दों में लिख देने होते हैं, और यहाँ से आपको हस्ताक्षर कर देने होते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर नीचे में नेम को लिख देने होते हैं, यहाँ पर आप अपने नेम को लिख देते हैं और यहाँ से आपको अपने अकाउंट नंबर को सही सही से यहाँ पर फिल करने होते हैं। तो दोस्तों यहाँ से इतना करने के बाद आपको पीछे में दो सिग्नेचर कर देने होते हैं और इसके बाद आपका फॉर्म जो है वो यहाँ पर रेडी हो जाता है। इसको आपको पासबुक में डालना है और काउंटर पर जमा कर देना होता है। उसके बाद आप पैसे को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इसी तरह की वीडियो को नोटिफिकेशन को पाने के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। नेक्स्ट टॉपिक के लिए आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं।